C.I.E.T. N.C.E.R.T. दोरा पस्तुत है कक्षा 10 के लिए उर्दू की द्वनी पाठे पुस्तक नवाए उर्दू भाग 2 सबक मुहम्मद इकबाल तारुफ शायर मुहम्मद इकबाल पैदाईश 1877 वफात 1938 इकबाल सियाल कोट में पैदा हुए शमसुल उलेमा मौलवी सेद मीर हसन से फार्सी अर्बी और दीनी उलुम की तालीम हासिल की सियाल कोट ही में एक अंग्रेजी स्कूल से एंटरिंस का इमतिहान पास किया स्कूच मिशन स्कूल से एफए किया लाहर में आला तालीम पाई अप्तदाई तालीम के जमाने ही में शेर कहने लगे थे उस वक्त हिंदोस्तान में दाख की शायरी का डंका बज़ रहा था अप्तदा में इकबाल ने खतो किताबत के जरीए उन से इसलाह ली लाहर ही में तालीम के दोरान प्रोफेसर आरनल्ड से फलसफे की तालीम हासिल की जब प्रोफेसर आरनल्ड इंगलेंड चले गए तो उनके इसरार पर इकबाल ने 1905 में योरोप का सफर किया महा फलसफे में मजीद महारत पैदा की और फारसी अदब का मुताला भी जारी रखा इसके बाद लंदन वापसा कर बेरिस्टरी का इमतिहान पास किया 1908 में हिंदोस्तान वापसाई और सरिष्टे तालिमात से वाबस्ता हो गए इसके बाद बेरिस्टरी शुरू कर दी इकबाल की आलमगीर मकबूलियत और इल्मी मरतबे से मतास्र होकर हकूमत बरतानिया ने उन्हें सर का खिताब अता किया इसके इलावा भी उन्हें मुखतलिफ एजाजाजात पेश किये गए अलामा इकबाल ने एक तवील इलालत के बाद लाहर में इंतकाल किया अलामा इकबाल की निगारिशात में अंग्रेजी, अर्दू और फार्सी नसरो नजम का कसीर सर्माया शामिल है अर्दू में उनके शेरी मजमुए बांगे दरा, बाल जिबरील और जर्बे कलीम है अर्मगान हिजाज उनके अर्दू और फार्सी कलाम का मुश्तरिक मजमुआ है फार्सी में इकबाल के कई मजमुए है इकबाल ने शायरी को पेगाम का जरिया बनाया था उनकी फिक्र में हरकत और अमल का फलस्फा कार फर्मा है इकबाल की इफकार में फलस्फा खुदी को एक खास हैसियत हासिल है इकबाल की मजहभी फिक्र भी उनकी शायरी का एहम जुज़ है मगर्ब की जहनी गुलामी से आजादी के ख्यालात उनके यहां नुमाया है रोज यह सवाल किया जहा में क्यों न मुझे तूने लाजवाल किया मिला जवाब कि तस्वीर खाना है दुनिया शबे दराज अदम का फसाना है दुनिया हुई है रंग तगयूर से जो नमूद उसकी वही हसी है हकीकत जवाल है जिसकी कहीं करीब था ये गुफटगू कमर ने सुनी फलक पे आम हुई अख्तरे सहर ने सुनी सहर ने तारे से सुनकर सुनाई शबनम को फलक की बात बता दी जमी के महरम को भराए फूल के आंसू पयाम शबनम से कली का ननहसा दिल खून हो गया गम से चमन से रोता हुआ मौसमे बहार गया शबाब सेर को आया था सोगवार गया मुहम्मद इकबाल मश्क लफजो मानी जवाल पस्ती गिरावट तस्वीर खाना निगार खाना पिक्चर गैलिरी शब दराज लंबी राद अदम ना होना तगयर तब्दीली नमूद अलामत निशान जहूर अख्तर सहर सुभा का सितारा जमी के महरम जमी के राजदार सोगवार गमगीन अफसुर्दा गोर करने की बात नमबर एक इकबाल की ये नजम दुनिया की बेसबाती की तरफ इशारा करती है और तब्दीली को कारखाने कुदरत का उसूल समझती है कली का फूल बन जाना, मौसम बहार के बाद खिजा का आना और शबाब के बाद बुढ़ापे की आमद, फितरत के इसी उसूल के तहट वाके होते है नमबर दो इकबाल ने खुदा और हुस्न के मकालमे के जरिए इस हकीकत को आशकार किया है कि दुनिया की हर शे फना होने वाली है और ना सिर्फ ये कि फना उसका मुकदर है बलके जवाल ही में उसका हुस्न पोशीदा है नमबर तीन दुनिया की हर शे, मसलन चांद, तारे, शबनम, कली, अपने तमाम तर हुस्न के बावजूद फानी है मश्क सवालों के जवाब लिखिए नमबर एक खुस्न ने खुदा से क्या सवाल किया है नमबर दो खुदा और खुस्न के दरमियान गुफदुगू की खबर, जमीन के बासियों को किस तरह हुई नमबर तीन फूल, कली, मौसम बहार और शबाब को शायर ने सोगवार क्यूं कहा है नमबर चार नजम के आखरी शेर की तश्री कीजिए अमले काम कमर के मानी है चांद उर्दू में चांद के लिए और भी अलफाज इस्तेमाल होते हैं मसलन हिलाल, बदर, माह, मह, और महताब इसी तरह सूरज के लिए जो अलफाज इस्तेमाल होते हैं वो लिखिए नवाय उर्दू, भाग दो, पेशकस, C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली, भारत